नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का YouTube channel NRJ finance पर। तो यहाँ पर हम लोग डिस्कस करेंगे Nifty, BankNifty और उसके साथ में कुछ सेलेक्टेड स्टॉक्स रहते हैं, उनके लेवल हम लोग डिस्कस करेंगे चार्ट्स पर। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला स्टॉक है मदरसन सुमी का। तो मदरसन सुमी में जैसा कि कल मैंने बोला था कि इसका जो एक एक्युमुलेशन जोन है वो है ऑलमोस्ट देखिए 103 से लेकर के 97 तक का बोला था, राइट। फाइनली उसके बाद में देखिए मदरसन सुमी आज अच्छा खासा ऊपर इसने लगाया है। हाई जो इसका लगा हुआ है 108 का लगा है, 108 का हाई लगा हुआ है। लेकिन बाद में कोरोना वायरस वाली जब न्यूज आई तो उसके बाद में एक अच्छा खासा इसने फिर डाउन भी दिखाया और 98 का इसने डाउन दिखाया हुआ है। तो दोस्तों ये चार्ट में जरूर मैंने वीडियो में कल बोला था मदरसन सुमी के लिए, लेकिन उसके एक दिन पहले यानी कि फ्राइडे को मैंने ऑलरेडी टेलीग्राम चैनल पे बोल दिया था इसको 103 के आसपास पे बाई लगाने का इसका, और जो हमारा टारगेट था 110 का था। तो उसके बाद में जिन्होंने लिया होगा आज प्रॉफिट बुक कर लिया होगा, और जिन्होंने अभी एंड 101 का हमारा स्टॉप लॉस भी था। तो अभी देखिए ये 100 के आसपास में क्लोजिंग दिया है। अभी इसके नीचे दो सिनेरियो चलते हैं। कल जब मार्केट ओपन होता है तो ओपनिंग अगर देखिए डाउन साइड में होती है, निगेटिव मार्केट जाता है, तो फिर आपको वेट करना है कि मदरसन सुमी 99 का लेवल ब्रेक करे। अगर 99 का लेवल ब्रेक कर देता है तो फिर ये स्टॉक आपको 97 से लेकर के 95 तक के लेवल दिखा सकता है मदरसन सुमी में। ये चीज ध्यान रखिएगा, below 99, 96 and 95 is ready in Motherson Sumi. And if sustains, अगर ये 100 के आसपास में आकर के सपोज मार्केट पॉजिटिव ओपन होता है या फिर थोड़ा सा गैप डाउन होकर के रिकवरी लेने लगता है, then you can take position around 100 और 101 एंड टारगेट फॉर 103 यानी 103 एंड 105 यानी कि 105 तक के टारगेट इसमें आप फिर से लगा सकते हो। नेक्स्ट स्टॉक रहेगा जुबिलेंट फूड। देखिए अब चूंकि मार्केट है, राइट, और अभी जितना भी ओवरऑल सेंटीमेंट है सारा सेंटीमेंट निगेटिव है, करेक्ट। सो अभी देखिए अगर जुबिलेंट फूड जो है हमारा ये वाला लेवल ब्रेक कर देता है, यानी कि ऑलमोस्ट आज का जो लो है that is almost around you can say 1640 यानी 640 का जो लेवल है, 640 से लेकर के 1630 यानी कि 1630, सॉरी 1640 से 1630 के लेवल में ये थोड़ा सस्टेन करता हुआ दिख सकता है। बट अगर मार्केट निगेटिव ट्रेंड में चलता है तो फिर आप इसको इजीली यानी कि 1645, ये चीज मैं कहीं लिख दूं तो I think ज्यादा बेटर रहेगा। Let me note it somewhere. Jubal food है, can be short below 1645 for target of 1630 and 16. Let's come to another level, that is almost around 1617. So 1617. तो जुबल फूड में देखिए अगर नीचे आता है 1645 के नीचे क्रॉस कर जाता है तो फिर आप इसको 1630 एंड 1617 तक के टारगेट के लिए इजीली आप इसको शॉर्ट कर सकते हो। मेरा ऐसा अनुमान है ये 1630 एंड इवन 1620 1617 तक के टारगेट हमें देके जा सकता है। इन केस अगर मार्केट रिकवरी लेता है यानी कि जरा थोड़ा लिटिल गैप डाउन होता है, यानी ज्यादा पॉइंट्स का गैप डाउन नहीं मिलता है और वहां से सस्टेन करने लगता है, then we can enter above. Here one thing is very important, buy above and only above 1660. 1660 के ऊपर, not 1660, it's 1665, right? Let's match the level again. Yes, above 1665 we can take it for 1680. Buy above for target of 1680. तो हम लोग दोनों तरफ के देखिए टारगेट लेके चलेंगे, जैसा मार्केट का ट्रेंड रहेगा उसी हिसाब से हम लोग गेम खेल सकते हैं। Now next stock that is Avanti Feeds. Avanti Feeds को लास्ट वीडियो में यानी कि वीकेंड के लिए जो मंडे के लिए मैंने वीडियो अपलोड किया था उसमें क्लियरली बोला था कि अवंती फीड्स हमें यहां से एक हाई लगा सकता है और जो हाई हमारा पहला टारगेट था no doubt it was 480, correct. तो आज हमें 480 भी मिला और 480 के ऊपर फिर हमें 500 का टारगेट भी मिल गया। एंड उसके बाद में जब निगेटिव न्यूज मार्केट में आई, मार्केट डाउन ट्रेंड में आया, तो नो डाउट फिर हमें लो भी मिला एंड लो वाज 420। तो अभी देखिए अगर 420 के नीचे ये स्टॉक कंटिन्यू करता है then we might see 4 in Avanti Feed. Let me Avanti Feeds down side target जो है हमारे वो रहेंगे 420 and 410 down side target. Upside target we have to enter only above. अगर देखिए अवंती फीड्स 440 के ऊपर आता है, buy only above 445 for target of 460 480।
तो अवंती फीड्स भी हो गया आज, इसमें हमें ऊपर वाले सारे टारगेट मिल गए। अब नीचे के लिए कल देखिए मैंने दोनों कंडीशन रख दी है, जिस हिसाब से ट्रेंड चलेगा उस हिसाब से आपको लेना है इसमें। अब आते हैं टीवीएस मोटर्स पर। टीवीएस मोटर्स पे देखिए जो एक्सपेक्टेशन थी, जो हमारा टारगेट था ऑलमोस्ट 445 का फिर से आया फाइनली, लेकिन आज ये 200 डीएमए के नीचे क्लोजिंग दिखी है। अभी देखिए टीवीएस मोटर अगर कल 415 के नीचे जाता है, okay, TVS if goes below 415 then we have targets of 410 and after that we have another target 405. So 410 and 404 actually. So this is TVS Motor. और TVS Motors के जो levels हैं डाउन साइड के लिए वो मैंने आपको दे दिए। अब मान लीजिए TVS motor positive चलता है तो वेट कीजिए 420 के क्रॉस होने का। Above 420 it can go 425, above 420 target can be 425 and above 425 we have around 427. So upside these are the targets, downside these are the target. Now we will move towards Indigo. Indigo में दोस्तों एक चीज इंटरेस्टिंग रहेगी कि अगर ये देखिए डाउन ट्रेंड में जाता है तो इसमें ज्यादा फायदा है। अगर ये स्टॉक नीचे की तरफ में 1240 के आसपास में क्लोजिंग दिख रही है, अगर ये देखिए ब्रेक कर देता है ऑलमोस्ट 1138 के आसपास में, नो not 1130 sorry 1230 के नीचे अगर ये निकलता है स्टॉक तो उसके बाद में नो डाउट ये आपको 1220 के दे करके जाएगा। इंडिगो जो है हमारा बिलो 1230 टारगेट जो होगा हमारा 1220 का, और 1220 के बाद में जो हमें टारगेट इसमें मिलता हुआ नजर आएगा वो रहेगा ऑलमोस्ट एक्चुअली ये 1180 तक के टारगेट दे सकता है हमें, no doubt, but we don't take max risk. So next target will be 1200 and after that 1190 also possible. Down upside की अगर बात करें then upside थोड़े चांस कम लग रहा है इंडिगो में, but it is support. So जब सपोर्ट की बात आती है then we have to take care of it. So we have to buy only above 1250। 1250 के ऊपर अगर ये स्टॉक निकलता है तो नो डाउट फिर आपको आराम से 1260 एंड इवन 1280 टारगेट जो आएंगे हमारे 1260 एंड 1280 तक के टारगेट आते हुए दिखेंगे ऊपर की तरफ अगर जाता है। नेक्स्ट स्टॉक है भारत फोर्ज का। नो डाउट कल भी मैंने लास्ट वीडियो में भारत फोर्ज को रिकमेंड किया था और भारत फोर्ज में आप देखोगे पॉजिटिव क्लोजिंग है 450 के आसपास में, जबकि स्टॉक की क्लोजिंग थी ऑलमोस्ट 435 के आसपास में क्लोजिंग थी। वहां से अगर आप देख रहे हो स्टॉक ने ऑलमोस्ट एक जो हाई लगाया है 466 का, जबकि मैंने इसमें बोला था कि हमें 455 तक के टारगेट इजीली मिल जाएंगे। तो हमारे ऑलमोस्ट देखिए 455 पे जिसने बुक किया सेफ टारगेट बुकिंग हो गई। उसके बाद अगर 65 तक गया भी है कोई फर्क नहीं पड़ता है। अभी देखिए ये इसकी जो क्लोजिंग है 450 के आसपास में क्लोजिंग है, तो अगर कल फिर से कंटिन्यू करता है 455 के ऊपर then we are going for 465 again. So Bharat Forge अच्छा स्टॉक है no doubt. So we can buy only above 455 for target of 465 and let's talk about next target that is around 469. अब शॉर्ट करने की पोजीशन अगर आती है तो देखिए शॉर्ट में तो इसको वेट करेंगे 438 को ब्रेक कर दे। If negative trend चलता है then if goes below 438 then we might get target of 430 and then 426. Then target could be 430 and 426 तक के इसमें हमें टारगेट मिल जाएंगे। तो दोस्तों भारत फोर्ज भी अच्छा स्टॉक है। बात करते हैं SBI की। SBI में देखिए अगर ये कल फिर से कंटिन्यू करता है डाउन साइड तो 285 के नीचे अगर ये आएगा तो हमें 279 का पहला टारगेट एंड then almost 275 तक के जो है हमें इसमें लेवल दिखा सकता है इजीली SBI bank. तो SBI bank में जरूर नजर रखिएगा। इवन देखिए आज इसका जो कार्ड IPO subscription हुआ है ऑलमोस्ट 35% सब्सक्रिप्शन दिखा है। So it was not that much inspiring. कहीं ना कहीं SBI bank आपको इजीली 285 के नीचे 279 एंड 275 SBI दे सकता है। तो इसके टारगेट्स भी हम लोग लिख लेते हैं। Below 285 we can see 280, sorry 279 and 275। Next Axis Bank. Axis Bank में भी कुछ सेम कहानी चल रही है, इसकी भी देखिए कुछ अच्छी हालत नहीं है एक्सिस बैंक में। तो एक्सिस बैंक में अगर 683 के नीचे अगर ये जाता है, below 683 we can short it for 675 and then 672। So this was SBI, right? Now if we talk about Axis Bank, below 683 we have target of easily 675 and 670। तो हमें ये दो नीचे की तरफ टारगेट मिल जाएंगे। और इसमें एक चीज और है, देखिए अगर 680 के आसपास में आकर के या फिर जो आपका लेवल है जो हमने दिया है that is almost 675 676 का जो है, इस रेंज में अगर ये आपको रिवर्सल दिखाने लगेगा अगर ये stock, then no doubt again it can go up for 690। So इसमें मैं ये चीज मेंशन कर देता हूं, रिवर्सल जोन जो रहेगा इसका एक्चुअली 676 से लेकर के 679 के बीच में मिल सकता है for target of 685 and 690 again. But यहां पर एक कंडीशन है, मार्केट का जो आप देखोगे मार्केट वहां से थोड़ा बुलिश दिखनी चाहिए, जो ट्रेंड होना चाहिए ऊपर की तरफ रहना चाहिए, तो हमें 690 इजीली इसमें मिल जाएगा। उस हिसाब से आप ट्रेड ले सकते हैं। नेक्स्ट स्टॉक आता है इंडसइंड बैंक। इंडसइंड बैंक की दोस्तों कहानी थोड़ी इसमें बेटर है कि आप ऊपर की तरफ ट्रेड मत लो, avoid IndusInd Bank for upside trade and below this, I mean जो आज का लेवल है ऑलमोस्ट 1074 1075 के पास में क्लोजिंग दिख रही है, below this IndusInd Bank very soon IndusInd Bank can show us almost 1040 level. ये स्टॉक जो है सही नहीं चल रहा है फिलहाल, can show us 1040 level down side में रहेगा if goes below 1070। देखिए 4 पॉइंट का मैं बस डिफरेंस ले रहा हूं और इसी में इसका सब समझ में आ जाएगा। तो 1070 के नीचे अगर ये कंटिन्यू करता है तो 1040 एंड इवन 1050 तक के आपको टारगेट मिल सकते हैं। तो आप क्यों देखिए अगर पोजिशनल लेके चल रहे हो तो फिर आप 1040 एंड इवन 1030 तक का भी वेट कर सकते हो। बट अगर आपको 1070 के नीचे आपने ट्रेड लिया then 20-15 points are enough, you can book at 1055 और 1050 as well.
नेक्स्ट स्टॉक है जो कोटक बैंक है। कोटक बैंक में एक पॉजिटिव चीज है। So the positive thing I wanted to discuss about Kotak Bank is don't enter immediately. इस स्टॉक में तुरंत के तुरंत देखिए, अगर मार्केट पॉजिटिव ओपन होता है या फिर थोड़ा सा गैप डाउन ओपन होकर के रिकवरी लेता है तो नो डाउट इसमें आपको एंटर हो जाना है। 1600 जो 5 का लेवल है ऑलमोस्ट, इसके ऊपर यानी 1605 के ऊपर इसमें इंटर होकर के कहीं ना कहीं आप प्रॉफिट बुकिंग बना सकते हो 1615 एंड 1618 के लेवल पे, 1618 और 1615 के लेवल पे आप इसमें पोजीशन बुक कर सकते हो। बट इन केस अगर ये डाउन आता है तो डाउन आने के बाद में इसको थोड़ा आप रुकिए। अगर देखिए ये जो लेवल है 1590, 1590 का लेवल अगर ब्रेक कर जाता है तो फिर ये आपको 1580 एंड ऑलमोस्ट 1570 तक के लेवल देके जाएगा। लेकिन यहाँ पे almost around 1570 you might see reversal. यहाँ पे एक अच्छा खासा ये रेजिस्टेंस I mean support की तरफ, इससे नीचे जाने में ये आपको थोड़ा प्रॉब्लम दे सकता है, नहीं इसके नीचे जाना थोड़ा टफ रहेगा स्टॉक के लिए। तो कहीं ना कहीं एक रिवर्सल अच्छा दिख सकता है 1570 के लेवल पे कोटक बैंक में। इनकेस अगर ये नीचे आता है, if breaks around 1585, इसको भी मैं मेंशन कर दूं, that will be better. Kotak Bank if breaks 16, not 16, 1585 level, then 1570, sorry not 1570, 1580 and 1570, 70 तक के level possible and this is reversal zone. तो दोस्तों ये जो है इसमें इसका रिवर्सल जोन रहेगा कोटक बैंक का, तो इस चीज को भी थोड़ा माइंड में रखिएगा। अब चलिए बात करते हैं Nifty की। तो देखिए Nifty ने आज जो एक डाउन मारा ऑलमोस्ट 11,040 के आसपास में डाउन इसने लगा दिया है। This is actually earlier it was the resistance for Nifty if you see. अब अगर ये लेवल कल ब्रेक करके नीचे गिरता है then we are going to see around 11,000 and then 11,950 levels in Nifty. तो Nifty के लिए जो लेवल्स है, okay I think Nifty levels are gone, let me open it. तो दोस्तों अगर आप लोगों को जो स्टॉक्स मैं डिस्कस करता हूं, चार्ट एनालिसिस हम लोग डिस्कस करते हैं, अगर उसमें आपको लेवल्स बनते हो और वीडियो पसंद आता हो तो लाइक जरूर कर दीजिएगा।
And Nifty daily, I hope कि मैंने लेवल सेव किए होंगे। Yes, I have, no, levels are not saved. Anyway, okay, no problem. So I will write the level again. Actually it took around 15-20 minutes to find out the level and update them, but because I wanted to open one file, my levels are gone. Anyway, no issue. So next support we are seeking around 11,040. Below 11,040 we can get around 10,990 also, and then below 10,990 we have here one more level, we have around this one. This is 10,948, and after 48 we have no doubt 880. So 10,945 we can make it, and then we have around 10,880 level also. Below 880 if it continues, then no doubt we are having these levels also in hand, that is almost 11,815. So इतने लेवल हमारे पास सपोर्ट में आते हुए दिख सकते हैं। इसके नीचे अगर दोस्तों देखिए ब्रेक करता है तो फिर कहीं ना कहीं आपको इजीली अगर 800 का लेवल ब्रेक कर देगा Nifty, then we have next level around 760, यानी कि 10,760 also there is in support level. अभी Resistance की बात कर लेते हैं, तो Resistance में पहला जो Resistance आएगा ऑलमोस्ट 11,000 इसका जो है 100 के आसपास में रहेगा, इवन 180। सो अभी इसकी जो क्लोजिंग आएगी Nifty की वो अगर आप देखोगे यहाँ पर, so let me open Nifty closing जो है इसका देखिए 11,132 के पास में है। तो इसका जो नेक्स्ट Resistance इटसेल्फ है वो है 180 का। 180 अगर ये क्रॉस कर जाता है ऊपर की तरफ, then we have another level that is almost 215 के आसपास में इसका एक रहेगा। 180 क्रॉस कर जाता है, then we have almost this one, actually it's 212, but we are going to make it 11,215, and after that we have 11,250 as well. So हमारे पास देखिए ये Resistance के लेवल रहेंगे about 250 if it goes, then no doubt I mean we can have next level 280, 11,280, and then 11,315. So I'm expecting these resistance in the Nifty. Let's match these resistance कल जब मार्केट ओपन होता है, और अगर देखिए हाईली वोलाटाइल नहीं होता है तो नो डाउट आपको मतलब 15 मिनट्स की 2-3 कैंडल में ही आपको सारे लेवल्स आते दिखेंगे। अगर डाउन ट्रेंड में जाता है तो ये लेवल्स आते दिखेंगे, और अगर अप साइड में चलता है तो फिर ये वाले हमें Resistance वाले लेवल आते हुए दिखेंगे Nifty में, नो डाउट। अभी BankNifty की बात कर लेते हैं, तो Okay, it's again a problem guys. So let's open Bank Nifty. I hope मैंने BankNifty के भी लेवल सेव कर लिए हो। No, no no no, it's saved, thank God. So Bank Nifty में देखिए जो हमारा नेक्स्ट सपोर्ट रहेगा 28,700 का। और अगर आप लोगों ने देखिए टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर रखा है तो आज मैंने BankNifty में 28,700 का पुट बाई करने को बोला था 80 to 85 की रेंज में। स्टॉप लॉस I think 40 या 50 था हमारा। उसके बाद में टारगेट 150 का था। हालांकि आज का जो हाई लगा है वो 500 के आसपास में लगा है उस कॉल ऑप्शन का। तो दोस्तों आप ट्रेड लीजिए ना लीजिए वो बात अलग है, लेकिन आपको यहाँ पे जो देखिए टेलीग्राम चैनल पे जो अपडेट आता है, जो भी मेरा एक व्यू होता है कि नहीं ये चीज़ यानी कि ये वाला पुट खरीदेंगे तो यहाँ तक जा सकता है, ये वाला कॉल खरीदेंगे ऑप्शन में तो ये चीज़ हो सकती है, तो कहीं ना कहीं आपको भी एक आइडिया मिलेगा। So it will be very helpful for you if you join Telegram channel. Definitely you are going to get good levels, good ideas. So चलिए अभी फिलहाल BankNifty के लेवल्स की बात कर लें तो चार्ट ओपन कर लेते हैं पहले BankNifty का। सो here bank Nifty देखिए पहला जो टारगेट, ओ जी हाँ, पहला टारगेट जो इसका बना हुआ है सपोर्ट में 28,540 यानी 28,540 के आसपास में इसका सपोर्ट है। And this support I discussed last night, mid night मैंने कल ही डिस्कस कर दिया था कि 28,540 के आसपास में आता हुआ दिख सकता है। वो हमें आज लेवल ऑलमोस्ट मिल गया। अभी 28,540 जो होगा एक अच्छा खासा सपोर्ट का काम करेगा BankNifty के लिए। And if this support is broken then we have 28,350, 28,190 and 28,000 as well. So most probably कल अगर उतनी वोलेटिलिटी नहीं रहती है तो 28,500 या 540 का लेवल और उसके बाद में 28,350 का लेवल एक अच्छा सपोर्ट का काम करेगा। और अगर थोड़ा ही डाउन ट्रेंड चलता है, रिकवरी दिखती है, तो कहीं ना कहीं 28,700 से आपको अच्छी रिकवरी देखने को मिलेगी। रेजिस्टेंस की बात करें then we have next level resistance 29,060। Closing is around, I think in Bank Nifty closing is around 28,870, right. So 870 के बाद में हमारे पास जो लेवल्स हैं BankNifty में ऊपर की तरफ 29,060, 29,160, 29,230 एंड 29,370 तक के हमारे रेजिस्टेंस कल देखने को मिल सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा और इसके साथ में आप टेलीग्राम में भी मुझको ज्वाइन कर सकते हैं, वहाँ पे भी मैं जब भी मुझे टाइम मिलता है chart analysis पोस्ट करता रहता हूँ, नो डाउट। तो जो मेरा ट्विटर हैंडल है that is @VickyNRJ। सो आपको ट्विटर में आप मुझे सर्च कर सकते हो @VickyNRJ, तो वहाँ से आप मुझे ज्वाइन कर सकते हो। वीडियो पसंद आया हो तो दोस्तों लाइक कर दीजिएगा। कल फिर से मिलते हैं, हैप्पी ट्रेडिंग।